यहां पर आपको कुछ बाते पता होनी चाहिए आप जिस एयरिपोर्ट पर लैंड कर रहे हैं वहां पर क्वारेंटàiन को लेकर क्या किया व्यवस्ता की गई है और आपका क्वारेंटàiन किन् सतरीके से किया रहा है क्योंकि यहां पर लोगों के कई तरह की समस्याय उत्पन हो रही है आज हम आपको इस वीडियो में इसके बारे में ही बताने वाले हैं यहां पर जो लोग भारत में आ रहे हैं उनके पास दो आप्शन दिये गए हैं या तो फ्री वाले कॉरेंटाइन में रह सकते हैं यहां पर वो लोग पेड़ वाले कॉरेंटाइन में जा सकते हैं यहां बड़े सहरों में जा रहे हैं जैसे कि दिल्ली मुंबई बैंगलुरू हैदराबाद ऐसे बड़े सहरों में यह जा रहे हैं तो आप कोसिस करें कि आप फ्री वाले कॉरेंटाइन में ही जाएं क्योंक लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो इन बड़े सहरों में फ्री वाले कौरेंटाइन में ना जाकर पेट कौरेंटाइन में जा रहे हैं। तो फ्रेंट्स यहाँ पर आपको एक जरूरी बात बताना चाहेंगी कि इस समय जो इन बड़े सहरों के होटल मालिक है वे आपकी जेव को अच्छी तरीके से खाली कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जो होटल से जिनकों की क्वारिंटाइन के लिए चुना गिया है वो आपको अच्छी तरीके से चुना लगा सकते हैं यहाँ पर एक पानी की बटल जो की 20 रूपे की होती है उसको 100 रूपे में बेजा जा रहा है और इसके सासरत लोगों के खाने के बिल जो की 50-100 रूपे का होना चाहिए उसको यहाँ पर 200-500 रूपे के बीच में आपसे वसूला जा सकता है ये बात यहाँ पर हम नहीं बता रहे हैं इसकी जानकारी खुद उन सभी लोगों ने दी है जो कि इस समय ऐसे होटलों में क्वारेंटाइन के लिए गए हैं ऐसे में यहाँ पर होटल मालिक आपको कम रूम रेंट का चार्जिस दिखा कर आपको रूम देने की कोशिश कर सकते हैं लेकिन उसके बाद जो दूसरे चार्जिस होंगी उससे आपको वो लोग अवसी लूट सकते हैं फ्रेंक्स ये बात हो गई बड़े सहरों की जहाँ पर फ्री क्वारेंटाइन जो की अच्छा है पैट क्वारेंटाइन के मुकाबले आप बात करते हैं चोटे सहरों की यदि आप चोटे सहरों में आने वाले समय में उतरने वाले हैं तो यहाँ पर ऐसी खबर आ रही है कि अच्छा नहीं है कई जगे ऐसा देखा गिया है कि लोगों को अपने घरों से या फिर खूद के खाने का बंदोबस करना पड़ रहा है क्योंकि यहाँ पर क्वारेंटाइन सेंटर में उनको टाइम पर खाना नहीं मिल रहा था इसके अलबा साफ सफाई का भी अभाव देखन को मिला है तो फ्रेंट्स यहाँ पर हम आपको एक सलाह देना चाते हैं कि यदि आप बड़े सहरों में जाना चाते हैं तो आप फ्री क्वारेंटाइन की तरफ एक बार जरूर सोचें और यदि आप छोटे सहरों में उतरने वाले हैं तो आप कोशिस करें कि आप बैट क्व वारेंटाइन में जाएं फ्रेंड्स उमीद करते हैं कि आपको इस वीडियो से जरूर कुछ हैल्प हुई होगी ऐसे ही और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको सारी जानकारी सही सही मिल सकें